आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
देखिए प्रश्न, यदि zero less than x less than pi बट्टे दो, अर्थात x का जो मान है वो जीरो से पाई बट्टे दो के बीच है, तब कोस की घात तीन एक्स बट्टे sin x plus साइन की घात तीन एक्स बट्टे cos x का न्यूनतम मान है। विकल्प दिए एक, रूट तीन, एक बट्टे दो और एक बट्टे तीन। ठीक है तो हमें ये बताना है इनमें से कौन सा विकल्प सही होगा। तो देखिए इसे हम कैसे सरल करेंगे। हमें सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे x का क्या मान दिया हुआ है, जीरो से लेके पाई बटे दो के बीच। ठीक है, और हमें ये इसका न्यूनतम मान ज्ञात करना है, कोस क्यूब एक्स बट्टे sine x plus sine cube x बट्टे cos x, इसका हमें न्यूनतम मान बताना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले तो हम यहाँ पे जानते हैं कि A M is greater than equal to G M, जो एल्जेब्रिक मल्टीप्लिसिटी होती है वो जियोमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी से क्या होती है, या तो बड़ी होती है या बराबर होती है, हम ये जानते हैं। ठीक है, तो इसका उपयोग करेंगे हम यहाँ पे। तो इसके लिए जब हम ए एम लिखेंगे तो वो क्या आ जाएगा, ए एम क्या होता है, देखो ए प्लस बी बट्टे दो और जी एम क्या होता है, रूट ए बी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये लिखते हैं ए प्लस बी क्या आ जाएगा, देखो यहाँ से, अतः हम क्या लिख सकते हैं, कोस क्यूब एक्स बट्टे sine x plus sine cube x बट्टे cos x. ठीक है, ये तो ए प्लस बी हो गया बट्टे दो और greater than equal to under root क्या आ जाएगा, इन दोनों का गुणा, तो ये आ जाएगा कोस क्यूब एक्स बट्टे sin x गुणा साइन क्यूब एक्स बट्टे cos x। ठीक है, देखिए हम यहाँ पे इसको a मान लेते हैं, हम ऐसे लिख लेते हैं इसको a बट्टे दो। ठीक है, जहाँ पे a हमने इस पूरे मान को माना है, ठीक है, क्योंकि हमने ये ऐसा का ऐसा लिखना है यहाँ पे, तो a बट्टे दो ग्रेटर देन इक्वल टू यहाँ से क्या आ जाएगा, देखो कोस की घात एक है यहाँ पे तीन है, तो एक घात कट जाएगी यहाँ से, तो यहाँ पे कोस स्क्वायर बचेगा। इसी तरह से यहाँ पे साइन की घात एक है, साइन की घात यहाँ पे तीन है, तो यहाँ पे साइन स्क्वायर बचेगा। तो कुछ इस तरह से मान आ जाएगा कोस स्क्वायर एक्स गुणा साइन स्क्वायर एक्स। ठीक है, और यहाँ पे ए हमारे पास क्या है, यहाँ पे लिख लेते हैं ए बराबर कोस क्यूब एक्स बट्टे sine x plus sine cube x बट्टे cos x. ये हमने सिर्फ माना है, ठीक है, ताकि हम इस पूरे मान को यहाँ पे नहीं लिखे, सिर्फ ए लिख लें, तो हमने ये माना है। ठीक है, अब यहाँ से देखिए इसको थोड़ा और सरल करते हैं, तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, ए बट्टे दो ग्रेटर देन इक्वल टू, यहाँ पे देखो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, cos x गुणा sin x और इसकी घात हमारे पास क्या है, दो है, और यहाँ पे हमारे पास इसकी घात, क्योंकि ये वर्गमूल है, अर्थात यहाँ से इसकी घात क्या है, एक बट्टे दो, तो ये घात यहाँ से कैंसिल हो जाएगी, तो मान क्या आ जाएगा, ए बट्टे दो greater than equal to cos x गुणा sin x। ठीक है, अब दो को अगर इधर गुणा कर दें या दोनों तरफ दो से गुणा कर दें तो a greater than equal to दो गुणा cos x गुणा sin x। ठीक है, अब हम सूत्र जानते हैं साइन दो एक्स बराबर दो गुणा sin x cos x, ठीक है? तो इस सूत्र का हम उपयोग करेंगे तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं, a greater than equal to sine दो एक्स, ठीक है, इस सूत्र की सहायता से। अब देखिए हमें क्या दिया हुआ है, x का मान क्या है, जीरो से पाई बट्टे दो के बीच है। तो यहाँ पे देखिए हम लिख लेते हैं, क्योंकि x का मान क्या है, जीरो से पाई बट्टे दो के बीच है। और देखिए इस अंतराल में साइन का अधिकतम मान क्या होगा, एक होगा, और वो किस पे होगा, पाई बट्टे दो पे। तो यहाँ पे x का मान जब पाई बट्टे चार रखेंगे तो ये पाई बट्टे दो बन जाएगा। तो अतः हम लिख सकते हैं, अतः साइन दो एक्स का मान अंतराल में zero less than x less than pi बट्टे दो, इस अंतराल में x बराबर पाई बट्टे चार पर अधिकतम क्या होगा, अधिकतम होगा, अधिकतम क्या होगा, एक के बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि साइन पाई बटे दो पे मान क्या होता है, एक होता है, और यहाँ पे जब पाई बटे चार रखेंगे तो ये पाई बटे दो बन जाएगा। तो इस अंतराल में साइन का अधिकतम मान एक होता है, वो पाई बटे चार पे होता है। तो यहाँ से देखिए हम क्या लिख सकते हैं, अतः a is greater than equal to एक, ठीक है, क्योंकि इसका अधिकतम मान क्या होगा, एक होगा, और a हमने क्या माना है वो लिख देते हैं, कोस क्यूब एक्स बटे sine x plus sine cube x बटे cos x. तो यहाँ पे लिख लेते हैं, अर्थात कोस क्यूब एक्स बट्टे sine x plus sine cube x बट्टे cos x is greater than equal to one. अब हमसे प्रश्न में क्या पूछा हुआ है, इसका न्यूनतम मान। तो देखिए इसका मान क्या है, एक या एक से बड़ा है, तो न्यूनतम मान क्या है यहाँ पे, एक है। अतः हम लिख सकते हैं, अतः न्यूनतम मान, इसका न्यूनतम मान क्या होगा, बराबर एक, ठीक है। अब देखिए विकल्प, देखिए यहाँ पे पहले विकल्प में दिया है एक, तो पहला विकल्प सही हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।